Hello everyone, welcome to a class of bookkeeping and accountancy. Class 12 कर रहे हैं HSC board. आपका टॉपिक चल रहा है not for profit concern या not for profit organisation या शॉर्ट फॉर्म में npo भी कहते हैं। आज करेंगे illustration 17। Previous video आई बटन में चेक करें, प्रैक्टिकल प्रॉब्लम के भी सॉल्यूशन है, डिस्क्रिप्शन पे लेंगे, वहाँ चेक करें। So without delay, let's start with question number 17. So in question 17, following the balance sheet and receipt and payment account of Samarth Hospital, Sawantwadi, prepare income and expenditure account for the year ending 31st March 18. Balance sheet as on that date. आपको करंट ईयर है 17-18, उन्होंने प्रीवियस ईयर का बैलेंस शीट दिया हुआ है, यानी आपको बनाना नहीं है और प्रीवियस ईयर की बैलेंस शीट का भी एक एक इफेक्ट पास करेंगे। हमारा करंट ईयर है 17-18, हमारा प्रीवियस ईयर है 16-17, उसको जहन में रखें। फिर है लाइबिलिटी कैपिटल फंड, तो लाइबिलिटी में जाएगा करंट ईयर की outstanding salary, medicine bill unpaid यानी outstanding and outstanding sundry expense. ये बच्चों तीनों प्रीवियस ईयर का आउटस्टैंडिंग है। स्टार्टिंग में बताया था मैंने, प्रीवियस ईयर का आउटस्टैंडिंग रहेगा तो करंट ईयर में जाके लेस करने का, जैसा मेडिसिन बिल है तो आप जाके लेस करोगे, और अगर करंट ईयर का आउटस्टैंडिंग आएगा तो आप ऐड करोगे, जैसे आउटस्टैंडिंग सैलरी। एडजस्टमेंट का डिटेल करंट ईयर का होता है, तो आउटस्टैंडिंग सैलरी प्रीवियस ईयर भी है, आउटस्टैंडिंग सैलरी करंट ईयर भी है, तो प्रीवियस ईयर की सैलरी से आप क्या करोगे, माइनस करोगे, और करंट ईयर का आउटस्टैंडिंग सैलरी इसी सैलरी में जाके ऐड करोगे, उसको जहन में रखना। तो ये प्रीवियस ईयर का आपको लेस करना है आपके सैलरी में जाके, टिक मार्क करके रखें। और यहाँ उन्होंने ब्रैकेट में भी लिखा हुआ है इंक्लूडेड ऑफ प्रीवियस ईयर, नहीं बोला होता तो भी आपको ये चीज़ समझनी है, 15,000 प्रीवियस ईयर का यहाँ जाके माइनस ही होगा। फिर मेडिसिन बिल का भी सेम प्रोसीजर है, आपको लेस करना है मेडिसिन बिल में। यहाँ पे भी इन्होंने ब्रैकेट में लिखा है, नहीं लिखा होता तो भी आपको अज्यूम करना पड़ता 9,000 है, इसमें माइनस करना है। आउटस्टैंडिंग सन्ड्री एक्सपेंस, अब देखो सन्ड्री एक्सपेंस 16-17 का अमाउंट सेम आ रहा है, 1,500 बाकी था, 1,500 पेमेंट हो गया, यानी आपका फिगर सेम है। यहाँ पे देखो फिगर डिफरेंट था आउटस्टैंडिंग सैलरी और, अ, मेडिसिन का, मगर सन्ड्री एक्सपेंस का फिगर सेम है। अगर फिगर सेम है यानी सारा एडजस्टमेंट ऑलरेडी हो चुका है, तो इसकी एंट्री आपको पास करनी नहीं है।
फिर कैश इन हैंड का भी देखो सेम अमाउंट है, प्रीवियस ईयर का क्लोजिंग, क्योंकि बैलेंस शीट क्लोजिंग डेट पे बनता है। यहाँ पे इन्होंने दिया फर्स्ट अप्रैल कंफ्यूजन करने के लिए, मगर बैलेंस शीट तो हमेशा थर्टी फर्स्ट मार्च को ही बनती है। थर्टी फर्स्ट मार्च यानी साल का आखिरी दिन, यानी क्लोजिंग बैलेंस। तो प्रीवियस ईयर का क्लोजिंग तो करंट ईयर का ओपनिंग, देखो अमाउंट सेम है दोनों का, पाँच हजार पच्चीस हजार सेम है। तो अब जब अमाउंट सेम है तो इसका भी इफेक्ट पास नहीं करेंगे और इसका भी इफेक्ट पास नहीं करेंगे। तो प्रीवियस ईयर बैलेंस शीट रहेगी तो चेक करें अमाउंट के बारे में, अगर सेम अमाउंट रहेगा तो क्या करने का बच्चों, कट करने का। Land and building current year का एसेट से फिक्स एसेट है, फर्नीचर एसेट से, इक्विपमेंट एसेट से। आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन, यहाँ बाइफिकेशन भी नहीं है और ब्रैकेट में भी लिख के दिया हुआ है, नहीं लिखा होता तो भी आउटस्टैंडिंग प्रीवियस ईयर क्या करने का, लेस करने का। इस नब्बे हजार में हम क्या करेंगे, लेस। नहीं बोला होता ये लाइन फिर भी लेस करने का, ये थियरी याद रखने का आपको, previous year outstanding less, current year outstanding add. So अब बैलेंस शीट हो गई है तो अब, अ, रिसिप्ट एंड पेमेंट चेक कर लेते हैं। सब्सक्रिप्शन तो इनकम है, सेल ऑफ फर्नीचर, ये चीज़ समझना है अब यहाँ पे। देखो आपने फर्नीचर बेचा, उसकी असल कीमत बीस हज़ार थी, मैंने बेचा पंद्रह हज़ार में, यानी मुझे पाँच हज़ार का क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है। तो वो चीज़ समझना है। और ये बैलेंस शीट में आपको माइनस करना है, जो पचास हज़ार का फर्नीचर है इसके अंदर माइनस करना है। माइनस करते टाइम ध्यान देना, पंद्रह नहीं बीस माइनस करना, क्योंकि मेरे कंपनी से बीस हज़ार का फर्नीचर निकला है। बाहर जाके आप पंद्रह में बेचो, पच्चीस में बेचो, दस में बेचो, उससे इंपॉर्टेंट नहीं है। मेरे कंपनी से इसकी ओरिजिनल वैल्यू, बुक वैल्यू बीस हज़ार का फर्नीचर निकल रहा है। तो जब हम यहाँ फर्नीचर से माइनस करेंगे तो बीस हज़ार माइनस करेंगे, और ये बीस और पंद्रह का डिफरेंस जो है वो भी बताना है आपको, क्योंकि पाँच हज़ार का क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है। ये चीज़ समझे आप लोग। तो ये पचास और ये पंद्रह कैलकुलेशन समझे, मगर माइनस कर देना है, बीस माइनस करना। तो इसको भी टिक मार्क कर लिए, इसको भी टिक मार्क कर लिए। डिफरेंस समझो यहाँ पे, बीस का एसेट था, पंद्रह में बेचा, यानी पाँच हज़ार का लॉस हो रहा है। तो ये हमारा इनकम एंड एक्सपेंडिचर में डेबिट साइड सिर्फ और सिर्फ पाँच हज़ार की एंट्री आएगी। तो ये पंद्रह हज़ार का कोई इफेक्ट शो नहीं करना, बीस हज़ार एसेट से माइनस होगा और पाँच हज़ार इनकम एंड एक्सपेंडिचर में डेबिट साइड जाएगा। और डेबिट क्यों जा रहा है, क्योंकि लॉस है। अगर ये बीस का एसेट आप इसको तीस हज़ार में बेचते तो दस हज़ार का प्रॉफिट होता, तो इन दैट केस वो क्रेडिट में जाता।
तो ये आपको हर समय चेक करना पड़ेगा। अगर सोल्ड बता रहा है बुक वैल्यू के साथ तो आपको कंपेयर करना है, प्रॉफिट हो रहा है या लॉस हो रहा है। लॉस हो रहा है तो डेबिट, और प्रॉफिट हुआ तो, तो क्रेडिट। अब है डोनेशन, ब्रैकेट में लिखा है कैपिटल, यानी ये बैलेंस शीट लायबिलिटी में कैपिटल के नीचे प्लस करना डायरेक्टली। अगर रेवेन्यू लिखा होता तो इनकम, कैपिटल लिखा है इसीलिए लायबिलिटी यानी कैपिटल में जाके ऐड करना है। ये दिख रहा है 898,500, इसके अंदर हम इसको प्लस करेंगे। फिर life membership fees income, visit fees income, medicine expense, purchase of equipment asset से ये इक्विपमेंट में आपको प्लस करना है। तो इसको टिक मार्क करके रखे, वन लाख थर्टी को आपको एसेट में इसमें जाके प्लस करना है। Next is salary expense, tax expense, cash in and cash at bank आपका एसेट से। Now come to adjustment, prepaid tax, tax में से आपको माइनस करना है, second effect asset. Outstanding salary already मैंने टिक मार्क किया हुआ है, तो याद रखें दो एडजस्टमेंट है, आपको दो लाइन लगेगी। प्रीवियस ईयर का माइनस करेंगे और करंट ईयर का ऐड करेंगे। Depreciate land and building by 10% and equipment by 12,000। Land and building तो प्रीवियस ईयर ही दिया हुआ है, तो इसको यहीं टिक मार्क करना पड़ेगा। इसको जब करंट ईयर में लिखेंगे तो इनर कॉलम 10% माइनस करेंगे। और second effect debit side. Equipment का तो डायरेक्ट फिगर ही दिया हुआ है, परसेंटेज का हेडेक ही नहीं है। ये इक्विपमेंट 1,40,000 है, इसको भी टिक मार्क करके रखें। तो इसके अंदर भी दो एडजस्टमेंट हो गए इक्विपमेंट के अंदर। फन एक तो आपका परचेज होगा, ऐड होगा, फिर डिप्रीशिएशन होगा 12,000 का। फिर है outstanding subscription, already tick mark है, यानी आओ ये प्लस करना है क्योंकि ये current additional information current year का है। तो current year outstanding add, previous year outstanding less, जो कि यहाँ लेस बताया मैंने। Next is 50% of life membership fee should be capitalize, इसका आधा पैसा कैपिटल में शिफ्ट करो। या अगर कुछ बोलता है नहीं, सिर्फ इतना बोलता कि life membership fee should be capitalize, in that case आप 100% लेते। परसेंटेज स्पेसिफाइड किया है तो उतना ही लो। अगर कोई भी परसेंटेज कुछ भी नहीं बोल रहा है यानी 100%। इस चीज को समझना, बहुत बार टेक्स्ट बुक में आप देखेंगे कैपिटलाइज वर्ड है मगर आगे परसेंटेज नहीं मिलेगा, तो आपको समझना है 100% यानी पूरा ट्रांसफर होगा कैपिटल में। फिलहाल यहाँ पे तो 50% ही लेके जाएंगे हम लोग।
तो होप सो क्वेश्चन क्लियर हुआ रहेगा बच्चों। अब सोल्यूशन स्टार्ट कर लेते हैं। तो हमें इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट भी बनाना है और इनकम एक्सपेंडिचर याद रखें, ये फॉर्मेट सब्सक्रिप्शन का लिख के रखें। Outstanding previous year, outstanding current year, less add add less, इस चीज़ को लिख के रखेंगे तो अपने को इफेक्ट समझ में आएगा। तो एनी इनकम एक्सपेंडिचर भी बनाना है और बैलेंस शीट भी बनाना है। तो पहला प्रीवियस ईयर की बैलेंस शीट से डिटेल इनपुट करते हैं। जैसे कैपिटल फंड है तो ये हमारा लाइबिलिटी है, फिर ये आउटस्टैंडिंग ये सब इनकम एंड एक्सपेंडिचर में जाएगा। एसेट्स लिख लेते हैं, land and building tick mark अंदर लिखेंगे, फर्नीचर में भी टिक मार्क है अंदर लिखेंगे, इक्विपमेंट में टिक मार्क के अंदर लिखेंगे, ठीक है। और फिर ये बाकी के लिए इनकम एंड एक्सपेंडिचर में चलते हैं। तो सैलरी से आपको ये माइनस करना है पंद्रह हज़ार, तो टू सैलरी लिख के जगह छोड़े, लेस आउटस्टैंडिंग प्रीवियस ईयर पंद्रह हज़ार। सेम है मेडिसिन बिल का भी करेंगे, less outstanding previous year nine thousand. और सन्ड्री एक्सपेंस कट हुआ है, आ, ये रहा सब्सक्रिप्शन, तो चार हज़ार देखो ये लिखा है आपका, कहाँ से है ये प्रीवियस ईयर, यहाँ पे माइनस है और ऑलरेडी फॉर्मेट लिखेंगे ना तो आपको याद रहेगा कि भाई ये इसको माइनस करना है चार हज़ार को। तो अब हमारा एक्चुअल क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। मेडिसिन बिल अब करंट ईयर का कितना है पचास, तो ये पचास यहाँ लिखेंगे माइनस करके बाहर। So next is purchase of equipment, तो इक्विपमेंट में जाके आपको इसको प्लस करना है one thirty. Then next is salary, salary तो कहाँ जाएगा हमारा एक्सपेंडिचर ऑलरेडी हमने लिखा है, उसके सामने लिख दें फिफ्टी टू थाउजेंड। फिर टैक्स है, टैक्स पे टिक मार्क है in a column, sundry expense cut के एसेट, एसेट जाएगा बैलेंस शीट में करंट ईयर आठ हज़ार तीन सौ और इक्कीस हज़ार। नाउ इनकम बैलेंस कट हो गया, सब्सक्रिप्शन इनकम में जाएगा, कितना है सब्सक्रिप्शन नब्बे हज़ार। तो ये फॉर्मेट लिखेंगे तो अपने लिए फिल इन द ब्लैंक है, तो खाली अमाउंट इनपुट करके रखें। तो ये फॉर्मेट फिर से बोलो, ये पहले से लिख दो, बोर्ड एग्जाम में आधा घंटा पहला आंसर शीट मिल जाता है, तो आधे घंटे में क्या करोगे, तो ये सब फॉर्मेट ड्रॉ करें। फाइनल अकाउंट का फॉर्मेट बताया मैंने, तो वो भी चीज़ें आप पहले से लिख के रखें तो आपका टाइम बच जाएगा। After subscription sale of furniture, तो इसका तो मैंने आपको डिफरेंस बताया था कि भाई पाँच हज़ार का लॉस है, वो लॉस यहाँ लिख देना है और ये बीस हज़ार आपको एसेट फर्नीचर में से जाके माइनस करना है। सेल लेस सेल करेंगे और आउटर कॉलम में कितना आ गया तीस हज़ार, डेप्रिसिएशन वगैरह नहीं है इसलिए आप लिख सकते हैं। नेक्स्ट इज डोनेशन, तो डायरेक्टली बोला था कि भाई इसको कैपिटल बनाओ यानी प्लस कर देंगे। फिर है लाइफ मेंबरशिप फीस और visit fees, life membership fees अंदर लिखेंगे, विजिट फीस बाहर लिखेंगे।
देन, uh, एडजस्टमेंट शुरू करना है अभी। प्रीपेड टैक्स, टैक्स में से माइनस करेंगे 1000, बाहर लिखेंगे 6200 और ये 1000 का सेकेंड इफेक्ट बैलेंस शीट में asset side. Now next is outstanding salary. तो सैलरी में आपको क्या करना है, अभी प्लस करना है। करंट ईयर आउटस्टैंडिंग 8000 प्लस, तो 52 में 15 माइनस करो, 8 प्लस करो, बाहर आ गया आपका 45। और ये 8000, अब ये करंट ईयर का एडजस्टमेंट है 8000, तो करंट ईयर का एडजस्टमेंट का दो इफेक्ट होता है। तो सेकेंड इफेक्ट हमारा लाइबिलिटी में जाएगा, आउटस्टैंडिंग सैलरी 8000। Then depreciate land and building by 10%, एक जीरो कम यानी 70,000 डेप्रिसिएशन आया, माइनस करेंगे 6,30,000 और ये 70,000 का सेकेंड इफेक्ट डेबिट साइड। फिलहाल और एक डेप्रिसिएशन है इक्विपमेंट, वो भी कर लेते हैं। इसका टोटल कितना हुआ था 270, और उसमें माइनस करेंगे डेप्रिसिएशन 12,000 और बाहर चले गया आपका 258। अब ये डेप्रिसिएशन जो 70,000 लैंड एंड बिल्डिंग का आया और 12,000 इक्विपमेंट का है, इसका सेकेंड इफेक्ट एक्सपेंडिचर, तो दोनों टोटल करके बाहर बता दे 82,000। Now the fourth adjustment outstanding subscription, current year का आउटस्टैंडिंग प्लस करने का, और कोई एडजस्टमेंट नहीं है इसमें एडवांस के, तो 90 माइनस 4 86, 96, 106 यानी 1,06,000। और ये 20,000 करंट ईयर का एडजस्टमेंट है, तो इसका सेकेंड इफेक्ट जाएगा बैलेंस शीट में asset side, outstanding income asset, outstanding expense liability. इस चीज को समझे, ये चैप्टर में यही कंफ्यूजन होता है आउटस्टैंडिंग के ऊपर, क्योंकि हमने 11 12 के अभी तो फाइनल अकाउंट जो भी किए तो आउटस्टैंडिंग बोले तो सर लाइबिलिटी, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस बोले तो लाइबिलिटी, आउटस्टैंडिंग इनकम बोले तो एसेट। इसको बार बार रिपीट करें इसको, तो जहन में रहेगा कि भाई आउटस्टैंडिंग में दो होते हैं, इनकम भी होता है एक्सपेंस भी होता है। लास्ट एडजस्टमेंट कर लेते हैं, 50% of life membership fees should be capitalise. तो मेंबरशिप फीस का 50 टका 15,000, बाहर भी 15 आया और ये 15,000 जाएगा कैपिटल के नीचे, प्लस करेंगे तो रिसिप्ट एंड पेमेंट हो गया, एडजस्टमेंट हो गया। तो अब फाइनल स्टेज कर लेते हैं। पहला इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट बंद करेंगे तो चेक करते हैं आपका डेबिट और क्रेडिट का टोटल। तो आपका डेबिट का टोटल वन लाख सेवेंटी नाइन है और आपका क्रेडिट का टोटल वन लाख सेवेंटी सिक्स है। तो one seventy nine two hundred से वन सेवेंटी सिक्स यानी और माइनस ही करना है आपको। डिफरेंस आया तीन हज़ार दो सौ का। अब ये डिफरेंस, ये बैलेंस हमेशा लोअर साइड जाता है, इसको हमेशा याद रखें, हर सब में रिपीट कर रहा हूं मैं। Balance always appear on lower. 179 lower है या 176 लोअर है? 176 लोअर है यानी क्रेडिट लोअर है। तो ये चीज समझना है कि balance always appear on lower side. Anyhow सबसे पहले तो बड़ा अमाउंट दोनों साइड लिखते हैं, heavy total on both the side 179 200 and balance always appear on lower side. अब क्रेडिट साइड लिख रहे हैं तो इसका नामकरण करना पड़ेगा। क्या नाम है इसका भाई? डेफिसिट। अगर ये बैलेंस डेबिट में लिखते तो क्या बोलते? सरप्लस, सरप्लस प्लस यानी कैपिटल में प्लस, तो डेफिसिट डिडक्ट फ्रॉम कैपिटल। तो कैपिटल में जाके ये 3200 डेफिसिट का हम यहाँ माइनस कर देते हैं। तो eight ninety eight five hundred plus fifty plus पंद्रह माइनस तीन हज़ार दो सौ, तो आपका कैपिटल फंड इस साल का करंट ईयर का आ गया nine lakh sixty thousand three hundred. अब फाइनल स्टेज पे आ गए हैं तो लाइबिलिटी का टोटल तो nine sixty eight three hundred नज़र आ रहा है और वही टोटल आपका एसेट्स का भी होना चाहिए। लास्ट में देखो यहाँ थ्री है तो बट ऑब्वियसली आपका बैलेंस शीट क्या हो रहा है, टैली हो रहा है विद nine sixty eight three hundred. तो बच्चों पूरा समय एक बार चेक कर लेते हैं। ये रहा लेफ्ट पेज और ये रहा आपका राइट पेज। ये सब में जो इम्पोर्टेंट पार्ट था ना बच्चों, ये तो आपका सेल ऑफ फर्नीचर वाला पार्ट था। बुक वैल्यू समझे, बुक वैल्यू और selling price both are different. जो अमाउंट कॉलम में लिखा रहेगा वो सेलिंग प्राइस, जो इनर कॉलम में ब्रैकेट में लिखा रहेगा वो बुक वैल्यू। और एसेट सेल हो या परचेज हो, बुक वैल्यू ही यहाँ पे कैलकुलेट होगा। सेल होगा तो बुक वैल्यू माइनस करना और परचेज होगा तो भी बुक वैल्यू ही प्लस करना, सेल माइनस परचेज प्लस। और फिर सेलिंग प्राइस से कंपेयर करें, यहाँ पे सेलिंग प्राइस पंद्रह दिया था तो बीस का फर्नीचर पंद्रह में सोल्ड हुआ, यानी पाँच हज़ार का क्या हो गया, लॉस। तो ये चीज़ समझानी है आपको ये, अ, सम के अंदर। और ये, अ, एसेट्स पे भी ध्यान दे आपका कैलकुलेशन परचेज वगैरह पे।
और आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन और सब्सक्रिप्शन का जो पैटर्न है इसको लिख के रखे पहले से, less outstanding previous year, add outstanding current year, add advance previous year, less advance current year. Amount नहीं आया तो डैश मार देना, लिख के रखोगे ना तो आपके लिए हेडेक नहीं है, सिंपल हो जाएगा, फिल इन द ब्लैंक बन जाएगा। एडजस्टमेंट में पढ़ो अमाउंट और लिख दो। और ये चीज़ तो वापस बोल रहा हूँ, outstanding previous year minus outstanding current year plus, इसको हमेशा जहन में रखें इसको कि टॉपिक के अंदर जो मेन पार्ट है आउटस्टैंडिंग का ही होता है, outstanding previous year, outstanding current year. तो प्रीवियस ईयर माइनस करेंगे और करंट ईयर ऐड करेंगे। तो hope so question number 17 clear हो बच्चों। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में जल्दी मिलेंगे। Thank you, thank you for watching the video. God bless you.